आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
In this question we have given two charged spherical conductors of radius R1 and R2 are connected by a wire. Then the ratio of surface charge densities of the sphere sigma 1 upon sigma 2 each. हमें क्या फाइंड आउट करना था? Ratio of surface charge densities of sphere. तो क्वेश्चन में क्या गिवन है? Two charged spherical conductors of radius R1 and R2 are connected by a wire. ठीक, मान लेते हैं इस तरह से हमारे पास दो चार्ज कंडक्टर्स थे। ठीक, एक की radius R1 है, एक की रेडियस है R2। ठीक, इनको एक wire से कनेक्ट कर दिया जाता है। हमने क्या किया, एक wire से कनेक्ट कर दिया। इस पे मान लेते हैं चार्ज कुछ Q1 था, इस पे मान लेते हैं चार्ज कुछ Q2, Q2 था। इसकी रेडियस मान लेते हैं कितनी थी R1, और दूसरे की रेडियस कितनी हो जाएगी हमारे पास R2। ये रेडियस हो गया R1 R2। ठीक, ये दोनों के सेंटर्स थे। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि जैसे ही जब ये दोनों पे चार्ज अभी अलग अलग थे, जब इनको एक wire से क्या करोगे आप कनेक्ट कर दोगे तो इसमें चार्ज का फ्लो होगा, और चार्ज का फ्लो कब तक होगा, जब तक कि दोनों के पोटेंशियल इक्वल ना हो जाए। इनिशियली मान लेते हैं इसका पोटेंशियल V1 था, इसका मान लेते हैं पोटेंशियल V2 था। तो चार्ज कब तक फ्लो करेगा, जब तक कि दोनों का पोटेंशियल इक्वल ना हो जाए, V1 equals to V2। जैसे ही दोनों का पोटेंशियल, दोनों हमारे पास जो कंडक्टर्स spherical conductors हैं, अगर उनका पोटेंशियल सेम हो गया तो हमारे पास फ्लो ऑफ चार्ज स्टॉप हो जाएगा। और उस समय जब फ्लो ऑफ चार्ज स्टॉप हो जाएगा तो हमें क्या होगा कि यहाँ पे देखो स्टेबिलिटी आ जाएगी। अभी यहाँ से मान लेते हैं Q1 greater than Q2 था, जैसे ही कनेक्ट करोगे तो देखो चार्ज हमारा Q1 से Q2 पे जाएगा। कब तक जा रहा होगा, जब तक कि पोटेंशियल हमारा क्या हो जाए, इक्वल हो जाए। ठीक, जैसे ही पोटेंशियल इक्वल हो जाएगा चार्ज का फ्लो हमारा क्या होगा, बंद हो जाएगा। ठीक है, अब बस कंडीशन क्या थी हमारे पास, पोटेंशियल दोनों पे लिख के इक्वल कर देंगे और डेंसिटी का रेशियो हम फाइंड आउट कर लेंगे। तो इनिशियली अगर पोटेंशियल देखो कितना हो जाएगा, इस हमारे पास जो ब्लॉक था, सॉरी कंडक्टर था, spherical conductors, potential V one equals to क्या होता है हमारे पास, K Q one divided by R one. R one क्या था, radius of the first spherical conductor. इसी तरह से अगर इस पे पोटेंशियल देखोगे तो हो जाएगा हमारे पास V two equals to K, charge कितना है देखो क्यू टू डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा हमारे पास आर टू। ठीक, अब Q1 Q2 की वैल्यू निकाल लो। Q1 कैसे निकालते हैं, हमें पता है कि Q1 equals to क्या होता है हमारे पास, यहाँ पे गिवन है surface charge densities. तो हमारा देखो surface charge density sigma one, अगर पहले स्फीयर की बात करें तो sigma वन इक्वल्स टू क्या हो जाएगा हमारे पास, Q one by area of first A one हो जाएगा। ठीक, इसी तरह से अच्छा ये कौन सा एरिया होता है हमारा, सरफेस एरिया। हमें पता है कि जो surface charge density होती है क्यू बाई क्या होता है, एरिया। ठीक, तो यहाँ से अगर पहले जो हमारे पास कंडक्टर था, अगर इसका surface charge density देखोगे sigma वन था तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, चार्ज क्यू वन बाई इसका सरफेस एरिया ए वन। इसी तरह से दूसरे अगर हम कंडक्टर की बात करें तो इसका जो surface charge density होगा sigma टू, उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, देखो चार्ज कितना है क्यू टू डिवाइडेड बाई इसका सरफेस एरिया कितना हो जाएगा हमारे पास ए टू। क्लियर हो गया। तो यहाँ से अगर हम क्यू वन की वैल्यू फाइंड आउट करें, यहाँ से अगर क्यू वन की वैल्यू फाइंड आउट करें तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, sigma one into A one. ये हमारे पास क्यू वन की वैल्यू आ गई। और ए वन सरफेस एरिया कितना हो जाएगा हमारे पास, four pi R one square. इसी तरह से अगर यहाँ पे हम क्यू टू की वैल्यू कैलकुलेट करें तो क्या हो जाएगा हमारे पास, देखो Q two equals to sigma two into A two. Sigma two क्या था हमारे पास, surface charge density of second जो स्फीयर था जिसकी radius are to थी। ए टू क्या था, सरफेस एरिया ऑफ सेकंड हमारे पास जो कंडक्टर था, spherical conductors. ठीक, अब यहाँ पे हमने क्या देखा कि जैसे ही wire को कनेक्ट करोगे चार्जेस का फ्लो तब तक होगा जब तक पोटेंशियल इक्वल ना हो जाए। तो जैसे ही V1 और V2 को आप इक्वल कर दो, तो इक्वल कर देंगे। V1 की वैल्यू हमारे पास कितनी थी देखो K Q one by R one, और V2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास देखो K Q two by R two, ठीक। अब यहाँ पे क्या कैंसिल होगा, के से के कैंसिल हो जाएगा, Q1 Q2 की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो। Q1 क्या था हमारे पास देखो sigma into A one, sigma one into A one कितना हो जाएगा हमारे पास four pi R one square. ये हमारा सरफेस एरिया हो जाएगा हमारे पास किसका, पहले वाले स्पेयर का। Is equals to आ जाएगा हमारे पास, अच्छा डिवाइडेड बाई यहाँ पे R_1 भी है, is equals to हो जाएगा हमारे पास Q2। Q2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास देखो sigma two into A two, A two कितना हो जाएगा हमारे पास surface sorry surface area of second conductors four pi R two square divided by यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास देखो R_2। अब यहाँ पे देखो एक R_1 से R_1 कैंसिल हुआ, यहाँ R_2 से R_2 कैंसिल हुआ, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारे पास sigma one into four pi R one is equals to यहाँ क्या हुआ sigma two into four pi R two. अच्छा एक चीज़ यहाँ पे तो और कैंसिल हो जाएगा, अगर यहाँ पे देखो तो ये फोर पाई से फोर पाई भी तो कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे फोर पाई फोर पाई हटा देंगे, कैंसिल हो चुका है, क्लियर हो गया। अब यहाँ पे क्या बचा sigma one upon R one equals to sigma two into R two, यहाँ पे स्क्वायर नहीं होगा, यहाँ पे सिर्फ R_1 बचेगा, ठीक, क्योंकि R_2 से एक R_2 कट चुका होगा। तो हमें क्या फाइंड आउट करना था, surface charge densities का ratio sigma one by sigma two equals to कितना हो जाएगा हमारे पास देखो R two by R one. तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, sigma one divided by sigma two equals to क्या हो जाएगा R two by R one. Clear हो गया। तो अगर ऑप्शन देखोगे R two by R one कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर फोर। तो यहाँ पे देखो option number four is the right answer of this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।